नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम Itihas ke Panne मेरी नज़र से। आज हम उन मुद्दों के बारे में बात करेंगे जो सतह पर अलग-अलग दिखते हैं, लेकिन वास्तव में बहुत गहराई से जुड़े हुए हैं। हम वाराणसी में Gyanvapi Masjid के बारे में बात करेंगे, जहां हम विभिन्न हिंदू लीगल पार्टीज द्वारा इसे एक हिंदू मंदिर के ऊपर बनाए जाने की घोषणा करने के लिए नए सिरे से प्रयास चल रहा है। हम 1991 के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बारे में भी बात करेंगे। ये कानून ने पिछले तीन दशकों से यह इंश्योर किया है कि देश के सभी पूजा स्थलों की स्टेटस को चेंज ना हो, उसी स्थिति में रहे जो 15 अगस्त 1947 को भारत के स्वतंत्र होने के समय थी। एक्सेप्शन अयोध्या के विवादित बाबरी मस्जिद का था। हम मथुरा और आगरा में चल रहे अन्य कोर्ट केसेस का भी संक्षेप में उल्लेख करेंगे। इनका खासियत यह है इन केसेस का कि संघ परिवार से जुड़े लोग फुल मोमेंटम से आगे बढ़ा रहे हैं। दुख तो इस बात का है कि सिटी और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के विभिन्न अधिकारी या फिर लोअर जुडिशरी के ऑफिशियल्स इन प्रयासों के सहयोगी हैं। Gyanvapi Masjid का विवाद हो या काशी विश्वनाथ मंदिर का मामला, ये इतना जटिल है कि आम इंसान के लिए इसे समझना आसान नहीं है। आइए इस पर विचार करें कि Archeological Survey of India की सर्वे का मुद्दा इस स्टेज तक कैसे पहुंचा। इस पे आजकल कंट्रोवर्सी चल रही है। इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट क्या है? दरअसल शुक्रवार 21 जुलाई को वाराणसी के जिला न्यायाधीश ए के विशेष ने एएसआई को Gyanvapi Masjid परिसर का एक ऑल कॉम्प्रिहेंसिव आर्कियोलॉजिकल सर्वे करने का निर्देश दिया। यदि टीम को आवश्यकता महसूस होती है तो आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस भी सर्वे प्रोसीजर्स में शामिल होंगे। स्पेसिफिकली विशेष ने एएसआई को एसरटेन करने को कहा कि क्या मस्जिद का निर्माण एक मंदिर की जगह पर किया गया था।
ए के विशेष के फैसले ने Gyanvapi Masjid से जुड़े कानूनी विवाद को एक नया मोड़ दे दिया। यह आदेश दो कारणों से पर्टिकुलरली ऑब्जेक्शनेबल एवं इनअप्रोप्रिएट हैं। पहला, बमुश्किल 14 महीने पहले मई 2022 में शहर की एक निचली अदालत ने पहले ही एक अलग तरह के सर्वेक्षण का आदेश दिया था। उससे एक सदियों पुराना विवाद पुनर्जीवित हो गया था। दूसरा प्रॉब्लम, डिस्ट्रिक्ट जज ने एएसआई को आदेश दिया तुरंत सर्वे शुरू करने के लिए और आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में जो पिटिशनर पिटीशन दायर कर सकते थे उसके लिए भी उनको जो विरोधी जो मुस्लिम पार्टी है उसको कोई वक्त नहीं दिया गया। शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट जज के आदेश पर रोक लगा दी और हाई कोर्ट से कहा कि यदि मुस्लिम पक्ष अपील करना चाहे तो उसे अपील को तुरंत सुनवाई करनी चाहिए। Gyanvapi Masjid पर कानूनी विवाद में इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपील ने एक नया अध्याय खोल दिया है। ये कहानी शायद आगे और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। इससे पहले लेकिन जस्टिस ए के विशेष ने सितंबर 2022 में इस मामले में एक और कंट्रोवर्शियल आदेश दिया था। उन्होंने मुस्लिम पार्टी अंजुमन इंतजामिया मस्जिद की याचिका खारिज कर दी थी। मस्जिद कमेटी ने अनुरोध किया था कि जिन पाँच हिंदू महिलाओं की याचिका के आधार पर वीडियोग्राफी का आदेश किया गया है उसे खारिज कर दिया जाए, परंतु जज विशेष ने पिटीशन को मेंटेनेबल माना था। डेफिनेटिव हेडलाइंस आए थे मेन स्ट्रीम मीडिया में उस रूलिंग के बाद। स्पष्ट हो गया था कि विश्वेश का ऑर्डर किसको फेवर कर रहा है। हेडलाइन सुनिए, ज्ञानवापी केस, हिंदू पक्ष में फैसला, जानिए अब क्या हो सकता है। हिंदू पक्ष की बड़ी जीत। एक और, first hurdle crossed says Vishwa Hindu Parishad. Hindu petitioners, ये एक और, Hindu petitioners win a big step in Varanasi court, ऐसे हेडलाइंस थे। अगस्त 2021 में Gyanvapi Masjid मामले पर कानूनी पेंच कसना शुरू हुआ था। पाँच हिंदू महिलाओं ने वाराणसी सिविल कोर्ट में याचिका दायर किया और मांग की कि उनको Gyanvapi Masjid के भीतर स्थित मां श्रृंगार गौरी, गणेश भगवान, हनुमान और नंदी की मूर्तियों को पूजा करने की अनुमति दी जाए।
महिलाएं RSS से जुड़े संगठन विश्व वैदिक सनातन संगठन से जुड़ी हुई थी। अप्रैल 2022 में अदालत ने Gyanvapi masjid का वीडियोग्राफिक सर्वे करने को आदेश दिया और ये भी बोला कि हिंदू मूर्तियों के अस्तित्व को डिटरमिन कर किया जाए। मस्जिद कमेटी ने इसका विरोध किया, लेकिन फिर भी वीडियोग्राफी कराई गई। वे सर्वोच्च न्यायालय तक गए थे, लेकिन सर्वेक्षण आगे बढ़ा। वीडियो, जो वीडियो शूट हुआ था, मीडिया में लीक हो गया है, आपने शायद देखा भी होगा। हिंदू पक्षों ने मस्जिद के वजू खाना में एक शिवलिंग होने का दावा किया। मस्जिद समिति के अधिकारियों ने कहा यह सिर्फ एक फव्वारा है, फाउंटेन। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट ने सभी मामलों को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में विश्वेश के पास ट्रांसफर कर दिए। सात मामलों पर सुनवाई जारी रही, लेकिन उन्होंने एएसआई द्वारा एक और सर्वे का आदेश दिया। उन सात के अलावा ये एक सेपरेट केस शुरू हो गया। स्पष्ट रूप से फुल ऑफिशियल बैकिंग के साथ हिंदू पार्टीज किसी भी तरह से ये स्थापित करना चाहते हैं कि Gyanvapi masjid का निर्माण से पहले उसी स्थान पर एक मंदिर था। सब उसी रास्ते पर चल रहा है जो अयोध्या और बाबरी मस्जिद में हुआ था। Gyanvapi masjid से संबंधित मामले जिला अदालत, उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट में एक साथ चल रहे हैं। अक्सर सुनवाई एक दूसरे के विरोध में होती है, कॉन्ट्राडिक्टरी होती है। अब इस पर विचार करें, Gyanvapi masjid काशी विश्वनाथ भूमि विवाद के मूल मुकदमे की सुनवाई आखिरकार इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पूरी कर ली है। कोर्ट ने 25 जुलाई को इसकी घोषणा की और ये कहा कि फैसला अब 28 अगस्त को सुनाया जाएगा। अन्य मामलों की तरह इस मामले में भी 1991 में दायर की गई ये मूल याचिका में और भी पिटिशंस क्लब की गई हैं। जिस जमीन पर मस्जिद स्थित है उसके स्वामित्व या फिर ओनरशिप के लिए सिविल केस स्वयंभू भगवान विश्वेश्वर की मूर्ति की ओर से वाराणसी के एक वकील ने दायर किया था। 32 साल की कहानी बहुत जटिल है, उस पर बात कभी और करेंगे।
फैसला जो भी हो 1991 के ओरिजिनल सिविल केस का, हारने वाला पक्ष संभवतः अयोध्या मामले की तरह सुप्रीम कोर्ट में फिर से अपील करेगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट को यह सुनिश्चित करना होगा जब वह इस संभावित अपील पर सुनवाई करेगी कि वो विभिन्न वाराणसी के जो अदालत और इलाहाबाद उच्च न्यायालय में अन्य जो सभी मामले हैं उन पर रोक या स्टे लगा दिया जाए। साथ ही एक और इनडायरेक्टली रिलेटेड केस पर सुप्रीम कोर्ट पहले से ही सुनवाई कर रही है। यह मामला एक वकील द्वारा दायर किया गया है जो भारतीय जनता पार्टी का सदस्य भी है। उन्होंने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 की धारा 2, 3 और 4 की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी चैलेंज की है। और हम सभी जानते हैं कि places of worship act Ayodhya फैसले के बिल्कुल फाउंडेशन में, मतलब सारा बेसिस उसी पर था। नरसिम्हा राव सरकार द्वारा पारित ये कानून की नवंबर 2019 के फैसले में बहुत प्रशंसा की गई थी। कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को कानून पर अपना व्यू पॉइंट बताने की आखिरी तारीख दी है। 31 अक्टूबर से इस पर सुनवाई होगी। उम्मीद है कि फैसले से ये क्लियर हो जाएगा कि कानून कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से वैध है। मथुरा में शाही ईदगाह और कृष्ण जन्म स्थान मंदिर और आगरा में ताजमहल को लेकर चल रहे मुकदमे सब प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के मुकदमे पर निर्भर होंगे। भारत सरकार का एफिडेविट इसका संदेश देगा, क्या भारतीय जनता पार्टी देश में शांति चाहती है या हिंदू मुसलमान विभाजन को और डीपन करना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट को राष्ट्र और संविधान को केंद्र में रखकर ये फैसला लेना होगा। हम उम्मीद करते हैं हिंदुस्तान में हम आप जैसे बहुत नागरिक हैं जो दो टके के आमदनी के पीछे नहीं भागेंगे और देश को प्रगति के पथ पर ले जाने के लिए हाथ बटोरेंगे। नमस्कार।